मार्पत्ना फूल भाग बीजो लेक्चर छटू जीव आगड केम वदीशके जेम पहले पगतिये चडवा वगर भीजा पगतिया उपर पहुँचू जे तेवीज रिते स्तूल जगत मा रहेला मूर साथ परदार्थो के जेवडे आ जगत नी रशना थाई जे ते परदार्थो नी हकिकत जानिया अगर समझ या पची शुक्षम जगत नी हकिकत जानवन वदू सरर बने चे आ इस्तूल जगत जे मा हाल आपने जागरुद चीए अने जेने आपने स्तान मानिये चीए ते इस्तूल जगत साथ परदार्थो नू बने लूँचे सास्त्रों मा साथ जमीन वरणवां मा आवेल चे जे माटे केटलाकनू एवु मानवू चे के एक उपर बिजी अने ते उपर त्रीजी एम तबकानी जेम एक बिजाओ पर जमीनो रहेली चे परन्तू तेवी रिते न थी आप पुथ्वी ना गोडानी अंदर जमीन केचे नकर परदार्थ नी बने ली चे ते जमीन ना अनूओं थी पानी ना अनूओं वधारे शुक्षम होवाती पानी जमीन मा दरेक इस्थडे प्रसरेलू छे पानी ना अनुओ करता पवन ना अनुओ वदू शुक्षम होवा थी पवन पानी मा सरासर व्यापिरे लोचे पवन ना अनुओ थी प्रकाश्ना अनुओ वदारे शुक्षम होवा थी पवन ना अनुओ मा प्रकाश्ना किर्णों ना अनुओ पवन मा फिलाए गेलाचे पवन ना अनुओ वदू शुक्षम होवा थी पवन पानी मा सरासर व्यापिरे लोचे पवन ना अनुओ थी प्रकाश्ना अनुओ वदारे शुक्षम होवा थी पवन ना अनुओ मा प्रकाश्ना किर्णों ना अनुओ पवन मा फिलाए गेलाचे तेविज रिते प्रकाश्ना अनुओ थी इथर ना पहला तबकाना अनुओ प्रकाश्न करता वदारे शुक्षम होवा थी ते इथर प्रकाश्ना अनुओ मा बरपुर रहलू थी अने बिजा तबकानुओ इथर पहला तबका करता वदारे शुक्षम होवा थी ते पहला तबकाना इथर मा फिलाए रहल चे अने त्रीजा तबकानुओ इथर बिजा तबका करता वदारे शुक्षम होवा थी ते त्रणे तबकाना मोजाओ पुत्वी ना अप्रचन गोडा मा तमाम तत्वो यानिके परदाथो नी अंदर अने बहार मोटा घेराओ मा फिलाए रहला चे अने मोजाओ महान सागर ना मोजाओ नी जें आ पुत्वी ना गोडा नी अंदर अने बहार चालू निरंतर आव जाव करे चे आरी ते नंबर एक जमीन नंबर बे पाणी नंबर त्रण पवन नंबर चार प्रकाश यानिके किर्णों नंबर पाच, पेला तबगानू इथर, नंबर च्या बिज़ा तबगानू इथर, नंबर साथ, त्रीजा तबगानू इथर, त्रणे तबगाना इथर साइंस्ती पुर्वार चे पेला तबकानू इत्थर, नंबर छो, बिजा तबकानू इत्थर, नंबर साथ, त्रिजा तबकानू इत्थर, त्रणे तबकाना इत्थर साइंस दी पुर्वार छे एम एकज इस्थर मां आ साते परदार थो एक बिजानी अंदर बड़ेला चे अने तेनी आ पुत्वी बनेली चे आ परदा थो मां केटलाक परदा थो आपने जोई शकता नती जेती तेनी हस्ती नती एम मानवू ए बूल बरेलू चे गणी वक्ते जोई शकाये तेवा परदा थो के जे हस्ती मां हुआ चता अमुक कारोण ने लई ते आपना जोवा मां आउता नती दाकला दरीके हवा मां पाणी ना अनुओ रहेला चे चता ते अनुओ यानिके पाणी आपना जोवा मां आउता नती नंबर बे, कोई वस्तु बहुँ दूर होई, के जयां आपनी द्रस्टी पोँची शक्ती ना होई, त्यारे ए वस्तु नी हस्ती होवा चता, ते आपना जोवा मा आउती न थी नंबर त्रण, आपने विचार मा तलीन होई है, त्यारे कोई वस्तु आपनी सामे होई चता, आपनू ध्यान ते तरफ ना होवा ना लिदे, ते आपना जोवा मा आउती न थी कोई वस्तु बिजी वस्तु ती डंकायल होई, त्यारे डंकायल वस्तु आपना जोवा मा आउती न थी दाखला तरीके खगोर शास्त्रियों पुर्वार करेल छे के बुद्ध नो ग्रह सुर्या नी बाजुमा छे, परंतु सुर्या ना प्रचंड प्रकास ना लिदे ए ग्रह देखातो न थी आरी ते ग्नान इंद्रियों मा जेटली शक्ती रहेली होई, तेटला प्रमान मा आपने ए इंद्रियों थी आ जगतने जोई, जानी, शक्ये छिये परंतु जे हस्ती अत्ती शुक्षम छे, तेने आपनी ग्नान इंद्रियों आग, कान, नाग, जबान, चामडी, के जे मामूक प्रमान मा जशक्ती होवाती, अत्ती शुक्षम वस्तुनी आपनी ए इंद्रियों उपर असर थाती न थी पन इवी शुक्षम हस्ती ने आपने न जोई शक्किये, अग, न जानी शक्किये, तेम न थी आपनामा इवी बिजी परोक्ष सक्तियों छे, के जे हजीप अप प्रगट छे ए शक्ती पवित्र जिन्दगी गुजारवाती, तेमज इबादत मा एकागरा थवाती खिलवी शकाई चे अने ज्यारे ए शक्तियों खिले चे, ते आरे आ इस्तुल जगतना अत्ती शुक्षम परदातो तेमज उपला भुवनों मा रहेली पाक खुदाई रचना जोई अने जानी शकाई चे जेवी रिते आ इस्तुल जगतना साथ परदार्थो एक बिजानी अंदर वया पेल चे तेवी रिते साथ आस्मानों ना तबक का एक बिजाओ पर रहेला नती परणतु एक बिजाओ पर वया पेला चे उपला साथ आस्मानों शास्त्रों मा भर्णवेला चे जे विर तै इस तूल जगत साथ पर्दारथोनू बनेलू छे ते विर तै पेलू आसमान के जे शुक्षम जगत छे ते पन साथ शुक्षम पर्दारथोनू बनेलू होदे तेना साथ तबका छे इस्तूल जगतना सात परदार्थों मा अत्ती शुक्षम परदात के जे त्रिजा तबकानू इथर चे तेमा शुक्षम जगतना पहला तबकानू अनू प्रवेश तहल चे पहला तबकानू अनू शुक्षम जगतना पहला तबकानू अनूमा प्रवेश तहल चे तेवी रिते विजा तभकाना तृजा तभकाना वदू शुक्षम अनुओ अने तृजा मा चोता तभकाना शुक्षम अनुओ एविर ते शुक्षम जगतना पेला तबकामा रहेला साथ तबकाना अनुओ आपना इस्तूल जगतना छेला तबकाना शुक्षम अनुओमा वयापी तेने जीवन शक्ती आपेछे मतलब क्या आइस्तूल नी हस्ती शुक्षम जगतना पेला तबकाना साथ परदातोना अनुओ तेज निबेली छे के जे आज जगतना साथ परदातोना अनुओमा अंदर वयापक होवा उप्रांद तेना उपर मोटा गेरावमा फेला आएला छे अन एक गेरावो एटलो विशार छे के जे मधियमा नारंगी मुकाईली होई तेटलो ज अलप्त विस्तार आपना इस्तूल जगतनो गणी शकाई शुक्षम जगतना पेला तबकना अनुओ इस्तूल जगतना इस्तूल जगतमा वयापक छे चता इस्तूल जगतना अनुओने शुक्षम जगतना अनुओ नटतर करता नती एकलुज नहीं पन एस्तूल ना अनुओ अने शुक्षम ना अनुओ वचे विशार अंतर रहेलू छे शुक्षम ना ए अनुओ इस्तूल जगतना अनुओने चेतन शक्ति आपी रहेला छे आ सबन मा परदात शास्त्रियों जगतना परदातों माटे पुर्वार करेलचे के कोई पंड नकर वस्तु हो जोता पहला अनुआ आपने कीचों कीच जनाईचे ते खरीरी ते कीचों कीच नती होता परन्तु एक बिजाक्षी गणा चुटा होईचे दाकला तरीके शियाडानी रुतु माँ आपना मकार ना बारना संकोच जाईचे अने चों मासा मा फुली जाईचे रेल्वे ना पाटाओ के जे अडो और जोडी देवा मा आवेचे ते पन रातरी दिवस दर्मियान 24 का लाक मा एक भी जाती सहेच चुटा पड़ी पाचा बेडा थाईचे आतो इस्तूल नजर्थीच इस्तूल वस्तू अनू माप्थाईचे पन शुक्षम दस्टिती जोता एस्तूल जगतना अनूँओ वचे रहेलू अंतर गणू विशार नजरे पड़ेचे मनुश्य देहदारी हालत नी साधरन हालत मा होईचे त्यारे पोते आ जगत मा पूर्ती जग्या मा छे एम माने छे परन्तू आ इस्तूल जगत बहुं तंग जग्या छे आ इस्तूल शरिल छोड़ी शुक्षम जगत मा जीव जारे प्रवेश कर से त्यारे तेने खातिरी थाशे के इस्तूल जगत ये तो बहुंज तंग जग्या हती बोलनाका सुल्टान मोमशे फर्मान मुंबारक मा फर्मावियू छे के तमारो जीव ज्यासुदी बदन मा केदी छे त्यारे आजू बाजू जोई शक्तो न थी पन जारे बदन ती जुदो था शे त्यारे बदी जग्या जोई शका छे बीजेस तड़े पन फर्मावियू छे के तमो आज दुनिया चोड़ी ने आती वदारे तंग जग्या यानि के जानवर अथवा वनस्पती ना अवतार मा नहीं जाओ पन आज जग्या थी वदारे खुली अने विशाड कुशादे जग्या मा जाओ आ फर्मान एम बतावे चे के इस्तूल थी शुक्षम जगत वदारे विशाड चे अने आ नियम मुझब शुक्षम जगत ना अनुओ के जे इस्तूल जगत ना अनुओ मा अने आस्पास वया पेला चे ते शुक्षम डस्टी थी जोता जणा शे के शुक्षम अनुओ इस्तूल मा वयापक हुआ चेता ते इस्तूल ने तंग नती करता मतलब के एक एक अनुओ वचे विशाड जग्या अंतर रहे लुचे शुक्षम जगत ना शुक्षम अनुओ आपना इस्तूल जगत ना अनुओ मा वयापक रहे लाचे तेमाच आसपास फेला अला चे छता तेनी आपणने असर थती नती, कान के शुक्षम जगत ना अनुओ इटला शुक्षम छे कि आपणी पांच ग्नान इंदिरियों ने तेनी हस्ती नी असर थती नती, अने तेती तेनी आपणने खबर रहती नती हाल मा अपने इस्तूल जगत ने जे रंग आने रूप मा जोईएं छे, ते खरीरी ते आपणने नजरे पड़ता रंग आने रूप जेवू आ जगत नती जगत मा सगड़े इस्तड़े विजडी भरपूर रहेली छे, अने ए विजडी ने आपणने जोई शक्ता नती, परन्तु ए विजडी ने जोवा जेटली आपणी आखो मा अगर शक्ती होत, तो आ जगत जेवा रंग आने रूप मा देखाईचे, ते ती ददन अनोखाज रंग आने रूप मा देखाथ मतलब के जो आ जगत मा भरपूर रहेली विजडी ने आपणे जोई शक्त, तो सुरिय आने चंद्रमा आपणने देखाथ नहीं, और आखुए जगत जाने विजडी प्रकाश नो महा सागर होई एवु जोवाव मा आवत, और ते ती सुरिय नी रोश्णी नो बान आपणन दिवस नो तफावत खाल जे जणाई चे, ते जणात नहीं, आव पर ते आपने सेज़ शम्जी शक्षू कि आ जगत जेवु देखाई चे, और जणाई चे, ते वीच ते निहस्ती चे, एम समझ वो नहीं, पाग खुदा ने शुक्षम रचना भेद मा प्रवेश करवानो मार्ग मनुश्या ना दिल माती चे, और एक खचित मानू जो यें, के शुक्षम माती इस्तूल नी उत्पती चे, एटले के खरी अस्ती शुक्षम नी चे, दाटला तरीके आमबा नी गोटली मा, आमबा नू आकु जाड शुक्षम हालत मा रहे लू चे, इंडा मा मर्गी शुक्षम हालत मा रहे लू चे, एक प्रवाई बिंदू मा मनूश्या शुक्षम हालत मा होई चे, आवी रिते तमाम इस्तूल नी हस्ती नो मोड शुक्षम चे, आज जानिया पची, दिल माती इस्तूल नी हस्ती नी बावना मिटावी दई, शुक्षम नी बावना प्रगटावी जो ही है, के जे बावना जीवने आगर वधारी शके चे, मुलाना का सुल्तान मुमा शुक्षम फर्मावी हो के, अलाहुमा स्लिल्ला मुहमदिन वाले मुहत, तमें जायर ने जोचो, अने इचोचो, परन्तु बातुन ने जोचो, त्यारे तमारा काम सित थशे, आउपर आपने मनन करिये, तो जणाशे के आपने हलन चलन करियें च जीब वड़े बोलियें चे, कान वड़े सामडियें चे, पड़ा सगडिक रियाओ, ए स्थूल अव्यव्यो नती करता, परन्तु तेमा बातुन मा रहेली शुक्षम शक्ती करें चे, दरेक स्थूल वस्तू पोतानो रंग बदलें चे, अने एक नू रुपांतर थाई चे, परन्तु शुक्षम नी हसती इस्थूलती वदारे टकाऊ चे, अने तेती शुक्षम नी हसती इस्थूलती घणी चड़ियाती चे. आपने शुक्षम मा थी इस्तूल सरूप मा आवी आ इस्तूल जगत मा जनम लिदो और मरण वक्ते आ इस्तूल देने छोडिया बाद शुक्षम जगत मा शुक्षम सवरूपे आपनी अस्ती प्रगट थशे हवे जयरे अपने आ इस्तूल जगत मा थी शुक्षम जगत मा जयशू त्यारे आ इस्तूल ना साते परदातो जेवा के नकर प्रवाही वायू प्रकाश अने त्रण प्रकार ना इथर जे शुक्षम जगत ना पहला तबकाना अनों जे इथर ना छेला तबकाना अनों ती वदारे शुक्षम होई चे तिया आपने शुक्षम शरीर साते तिया जागरूत थशू हजरत मुलान इमाम जाफर सादीक अलेश साहिबे फर्मावी चे के अलाहुमा सलेला मौने वाले मुमद इंसान ज्यां सुधी दुनिया मां चे त्यां सुधी ते उंग मां चे परन्तु जारे मरन वकत आऊ शे त्यारे ते जागरूत थशे आऊ परती साबीत थाई चे के इस्तुल नी अस्ती मां अपने जे भान दरावियें चे तेना करता शुक्षम जगत मां जवाप ची आपडा भान मां मदारों थाई चे हमें मनुशिय आ इस्तुल जगत ने छोड़ी ने क्यां जाई चे हने तेनी शुहालत चे एस सम्वधने विचार करियें जनम ती कोई मनुशिय आंदड़ों होई हने जो तेनी पासे आ जगत नू वराण विस्तार पुरग करवामा हावे तेमा रेली हस्ती परदातों नो गमे तेवी बारिकीती खुलासों करवामा हावे तो पन जोनार ना अनू बहुमा अने आंदड़ों मानस वराण सामड़ी तेनी कल्पना करे तेमा मोटों फरक पड़ी जाशे तेवी जरिते इस्तूल जगत नूज आपने बान धरामनार शुक्षम जगत नी हकिकत ज मात्र सामड़ी तेनी कलपना करी लेवा थी आपने कल्पना अने मून वस्तू मा गणो फरक पड़ी जाई ये सबाविक छे जे मनुश्य इबादत करी ने पोतानी अंतर द्रस्टी शुक्षम जगत ने जोई शके तेटले खिलवे चे ते मनुश्य आईस्तूल जगत ना नकर पड़ार्थों नी बदी बाजू एकज वक्ते जोई शके छे अने मात्र वस्तू नी अंदर नो भाग तेने देखाई चे उपरांत हवा अने इथेरो जापण ने देखाता नती ते पण आर पार तेने देखाई चे अने तेमा थती द्रूजर्णी जोई शके छे जेती कोई पण मनुश्य ना दिल ना विचारो तेने जानिया वगर ते जानी शके छे एटलूज नहीं पण ते मनुश्य नी अंतर द्रस्टी जेटला हद मा खिली होई तेना प्रमाण मा ते शुक्षम जगत नी हकीकत आ जगत मा रही ने पन जोई हने जानी शके छे मरण बाद पाक खुदानी अदालत मा जीवनो इंसाफ थाई छे अने इंसाफ अपाई गया बाद जुदा जुदा हालत ना जीवो माटे जुदा जुदा परेड़ाम आवे छे जेनों टूक मा विचार करिये